नमस्कार साथियों, TEACHERSHIP में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, इस वीडियो में हम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस अर्थात M S Word, M S Excel व एम एस पावर पॉइंट से बहुत ही महत्वपूर्ण MCQ टॉप 51 MCQ करने वाले हैं, जो बार-बार परीक्षाओं में पूछा गया है। निश्चित रूप से यह वीडियो आप सभी की बेहतर तैयारी हेतु बहुत ही काम की होगी। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, कौन सा एम एस एक्सेल का एक्सटेंशन है? ऑप्शन ए है M P four, option B है X L S, option C है E X E, option D है क्यू टी। निश्चित रूप से साथियों, हम सभी ऑप्शन को बारी-बारी समझेंगे। आंसर का हम एनालिसिस करते हैं। सबसे पहले ध्या-, ध्यान देते हैं साथियों, जो डॉट एक्स एल एस होता है वो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का जो है, अ, एक फाइल एक्सटेंशन कहलाता है, याद रखिएगा। यह जो है, अ, 2000 माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का जो 2007 वर्जन है उससे पहले का जो फाइल एक्सटेंशन, अ, पूछा जाता है तो वो डॉट एक्स एल एस होगा। और वही अगर बाद का पूछा जाता है तो एक्स एल एस एक्स होगा, याद रखिएगा। 2007 जो वर्जन है उसके बाद का ये होगा डॉट एक्स एल एक्स। तो ये भी आपसे कभी पूछा जाए तो ये भी याद रखिएगा, इसलिए हमने जो आंसर एनालिसिस के पार्ट में हमने इसको शामिल कर दिया, जो कि इस, इसका आंसर भी यहाँ पर दिया हुआ है साथियों, कौन सा एम एस एक्सेल का एक्सटेंशन होगा, तो निश्चित रूप से इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी होगा। और भी अन्य जो बातें हैं उसको भी समझ लेते हैं। यहाँ पर यदि पूछा जाता है, क्योंकि पूछा भी गया है, हमने बार बार उन क्वेश्चनों को शामिल नहीं किया है, एक ही क्वेश्चन में ज़्यादातर कोशिश किए हैं कि बहुत से क्वेश्चनों का समावेश हो उसके आंसरों का। तो निश्चित रूप से यदि पूछा जाता है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का जो फाइल एक्सटेंशन है उसका, अ, नाम क्या है, तो याद रखिएगा डॉट डी ओ सी याद रखिएगा। ये जो है, अ, बिफोर वर्ड 2007 जो है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का 2007 वर्जन के पहले का फाइल एक्सटेंशन नेम है। और वही बात का देखा जाए तो dot D O C X होगा, याद रखिएगा इसे भी। और वही पावर पॉइंट का देखा जाए तो ये डॉट पी पी टी जो है पावर पॉइंट के साथियों 2007 के पहले का, और वही पी पी टी एक्स की बात करें तो ये 2007 के बाद जो यूज हुआ है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के लिए फाइल एक्सटेंशन नेम, तो ये है। और वही अगर यहाँ पर देखा जाए तो ऑप्शन में दिया है एम पी फोर, तो एम पी फोर यह एक वीडियो फाइल एक्सटेंशन है, याद रखिएगा। और डॉट ई एक्स ई यहाँ पर दिया है वो एक्सक्यूटेबल, अ, फाइल एक्सटेंशन का है, और वही क्यू टी दिया है यह क्विक टाइम फाइल का एक्सटेंशन है। तो इस प्रकार जो साथ-, साथियों इसमें जो है ऑप्शन के अलावा जो हमारे इस, अ, टॉपिक का जो नाम है, जैसे कि हमने एम एस ऑफिस से हम लोग तीन टॉपिक पर मुख्य रूप से देखने, देख रहे हैं, M S Word, M S PowerPoint और एम एस एक्सेल। तो ये तीनों का आपको मुख्य रूप से फाइल एक्सटेंशन तो पता होना ही चाहिए, क्योंकि आपको देखा जाए तो ये जो है सिलेबस में निश्चित रूप से है, तो देखा जाए तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट हो सकता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में खाली स्थान बटन दबाने पर find and replace dialog box खुलता है। तो यहाँ पर साथियों देख, देखा जाए ऑप्शन में तो ऑप्शन ए है एफ टू, ऑप्शन बी है एफ थ्री, ऑप्शन सी है एफ फोर, ऑप्शन डी है एफ फाइव। साथियों F one, F two, F three जो बारह रहता है एफ ट्वेल्व तक वो फंक्शन की कहलाता है, याद रखिएगा। आइए हम इसका आंसर समझते हैं। यहाँ तो इसका आंसर है साथियों, याद रखिएगा ऑप्शन डी इसका आंसर है। और इसका यदि हम लोग समझे एफ फाइव का और क्या-क्या उपयोग है तो निश्चित रूप से सिस्टम को रिफ्रेश करने के लिए इस की का इस्तेमाल किया जाता है साथियों। फाइल ऑटो अरेंज भी किया जाता है इसके द्वारा, एफ फाइव के द्वारा। और भी इसका उपयोग देखें तो एम एस वर्ड में फंक्शन कुंजी एफ फाइव का उपयोग करने पर फाइंड एंड रिप्लेस का डायलॉग बॉक्स खुल जाता है, जहां किसी भी टेक्स्ट को ढूंढा जा सकता है या उसे रिप्लेस किया जा सकता है। वही अगर हम तीसरी बात करें एफ फाइव का उपयोग, तो किसी वेब, वेब पेज को रिलोड करने के लिए, याद रखिएगा रिलोड शब्द यहाँ पर जो है और आने वाले क्वेश्चन में देखेंगे भी, तो किसी वेब पेज को रिलोड करने के लिए भी एफ फाइव का ही उपयोग करते हैं। वही एम एस पावर पॉइंट की बात करें साथियों तो एम एस पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन के लिए एफ फाइव का उपयोग करके स्लाइड को, स्लाइड शो को चालू करने के लिए याद रखिएगा एफ फाइव का उपयोग किया जाता है। जैसे कि स्लाइड बनाने के बाद यदि स्लाइड को शुरू करना है या ऑन करना है तो उसके लिए जो है एफ फाइव का ही उपयोग किया जाता है।
और वही देखा जाए साथियों कि टू कंप्लीट रिफ्रेश की बात होगी तो उसमें जो है कंट्रोल प्लस एफ फाइव का उपयोग होगा, याद रखिएगा। और उसमें जो है नोट बिंदु उसको भी समझते हैं कि कंप्लीट रिफ्रेश में ब्राउज़र से कैसे फाइल को डिलीट कर दिया जाता है और पेज कंटेंट को दोबारा से डाउनलोड किया जाता है। तो ये जो है टू कंप्लीट रिफ्रेश कहलाता है, जो कि कंट्रोल प्लस एफ फाइव के उपयोग से होता है। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन,
जो है next question M S PowerPoint में किसी स्लाइड शो को प्रारंभ करने हेतु बटन को दबाया जाता है। तो याद रखिएगा साथियों इसका भी जो आंसर होगा ऑप्शन डी ही होगा, एफ फाइव। अभी हमने डिटेल चर्चा में इसको जाना भी है। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में निम्नलिखित में से कौन सा keyboard shortcut spelling and grammar जांच को रन करता है। तो स्पेलिंग या ग्रामर चेक करने के लिए जो फंक्शन की का उपयोग होता है साथियों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो याद रखिएगा इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, एफ सेवन से याद रखिएगा माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में keyboard shortcut spelling and grammar check करने के लिए जो है एफ सेवन का उपयोग होता है। इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए होगा। आइए इसका जानते हैं, इसमें जो एफ सेवन और एफ एट भी महत्वपूर्ण है, इसलिए हम ये दोनों बिंदु को भी जान लेते हैं। एम एस वर्ड में स्पेलिंग चेक करने के लिए तो एफ सेवन का उपयोग होता है। वही एफ एट की बात करें तो कंप्यूटर को सेफ मोड में ओपन करने के लिए प्रयोग किया जाता है। एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में हमें चारों दिशाओं में ऊपर नीचे दाएं बाएं मार्जिन प्रदान करता है, तो ये भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक तो सेफ मोड में ओपन करने के लिए प्रयोग किया जाता है और दूसरा जो है चारों दिशाओं में ऊपर नीचे दाएं बाएं मार्जिन प्रदान करने के लिए भी ये महत्वपूर्ण उपयोग होता है F eight, function number eight जो है फंक्शन की का देखा जाए तो। वही अब अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं साथियों।
एम एस वर्ड सॉफ्टवेयर में एफ ट्वेल्व बटन दबाने पर क्या होता है? तो निश्चित रूप से साथियों आप सभी जानते होंगे, यदि इसके बारे में अगर और पढ़ चुके होंगे तो ए, इसका जो ऑप्शन ए दिखाई दे रहा है वही इसका आंसर होगा। सेव एस जो डायलॉग बॉक्स संवाद बॉक्स खुलता है वही इसका आंसर होगा। आइए इसको भी थोड़ा समझते हैं। एफ ट्वेल्व जो है सेव एस डायलॉग बॉक्स खुलता है। पहले से बनी फाइल को हम किसी अन्य नाम से सेव करते कर सकते हैं। सेव एस करने के बाद पहले से बनी फाइल और बाद में सेव की गई फाइल दोनों सुरक्षित रहते हैं। तो इस प्रकार साथियों एफ ट्वेल्व का जो उपयोग है वो सेव एस के लिए उपयोग होता है, याद रखिएगा इसको भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एम एस एक्सेल में सूत्र का प्रारंभ खाली स्थान से होता है। साथियों ये प्रश्न जो है cgvyapam पटवारी 2022 में भी और छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती अभी हाल ही में 2023 में भी पूछा गया था। तो निश्चित रूप से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एम एस एक्सेल में सूत्र का प्रारंभ जो है साथियों ऑप्शन सी जो बराबर दिया है इक्वल का साइन, इससे होता है, याद रखिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। एम एस एक्सेल सॉफ्टवेयर के सेल में एक फार्मूला लिखने हेतु खाली स्थान खाली स्थान चिन्ह का प्रयोग होता है। तो इसका भी आंसर साथियों वही होगा, ऑप्शन डी ही होगा। कहीं ना कहीं घुमा फिरा के वही प्रश्न को इसमें शब्द को चेंज कर दिया गया है, लेकिन जो सेंस है वो वही है। तो निश्चित रूप से इसका भी आंसर ऑप्शन डी ही होगा। आगे बढ़ते हैं साथियों। M S Excel sorry M S Word software एक पेज की सेटिंग के लिए खालिस्तान मार्जिन प्रदान करता है। तो ऑप्शन ए है क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर, ऑप्शन बी है ऊपर और नीचे, ऑप्शन सी है बाएं और दाएं, ऑप्शन डी है ऊपर नीचे बाएं दाएं। तो याद रखिएगा साथियों इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी होगा, ऊपर नीचे बाएं और दाएं, ये सभी जो है मार्जिन प्रदान करते हैं, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। किस व्यू में बैकग्राउंड बैकग्राउंड कलर नहीं दिखता है? ऑप्शन ए है print layout view, option B है web layout view, option C है print preview preview, option D है रीडिंग व्यू। तो याद रखिएगा साथियों इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, प्रिंट प्रिंट प्रीव्यू। तो याद रखिएगा इसका हम थोड़ा और भी डिटेल चर्चा करते हैं। जब हम एम एस वर्ड या एम एस एक्सेल में कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं तो उसमें उसमें ग्राफिक्स और कलर का उपयोग करते हैं। प्रिंटर द्वारा हमें रंगीन आउटपुट मिल जाता है, पर प्रिंट करने करने से पहले प्रिंट व्यू का ऑप्शन होता है जिसमें हम यह देखते हैं कि प्रिंट होने पर डॉक्यूमेंट कैसे दिखाई देगा। जब भी हम प्रिंट व्यू प्रीव्यू देखते हैं तब हमें डॉक्यूमेंट के बैकग्राउंड में जो कलर दिखाई देता है वो नहीं दिखाई देता है। अतः हमारा जो उत्तर होगा ऑप्शन सी होगा, प्रिंट प्रीव्यू होगा। याद रखिएगा जब हम प्रिंट प्रीव्यू देखते हैं तो जो बैकग्राउंड कलर होता है वो हमें नहीं दिखाई देता। आगे बढ़ते हैं साथियों, बाय डिफ़ॉल्ट किस पन्ने पर हेडर या
फुटर प्रिंटेड रहता है? ऑप्शन ए है पहले पन्ने पर, ऑप्शन बी है हर पन्ने पर, ऑप्शन सी है एकांतर पन्ने पर, ऑप्शन डी है दूसरे पन्ने पर। तो हेडर या फुटर याद रखिएगा साथियों, हेडर जो है सबसे ऊपरी हिस्सा में लिखा जाता है और फुटर जो है सबसे नीचे हिस्से में। तो यह जो है हर पन्ने में प्रिंट हो जाता है साथियों, याद रखिएगा। और भी हम इसको देखते हैं यहाँ पास एम एस वर्ड का एक ऐसा फीचर है जो यह सुविधा देता है कि आप कोई भी वर्ड या सेंटेंस किसी पेज डॉक्यूमेंट के ऊपर लिखेंगे तो वह हर पेज में बाय डिफ़ॉल्ट मिलेगा। जैसे कोई हेडर सेट करना है तो आपको इंसर्ट मेन्यू में जाना होगा, वहाँ आप हेडर सेलेक्ट करेंगे और उसे हेडर में कुछ लिखेंगे। मान लेते हैं हमने हेडर में एबीसी लिखा, इसका मतलब होगा कि अब एबीसी जो है हर पन्ने के ऊपर जो है प्राप्त हो जाएगा। तो ये जो है एक महत्वपूर्ण जो है फीचर है साथियों एम एस वर्ड का, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी फाइल को स्थायी तौर पर रिसाइकल बिन में भेजे बिना डिलीट करने के लिए क्या चीज़ दबाया जाएगा? तो याद रखिएगा साथियों, इसमें जो आंसर दिया है, आंसर है शिफ्ट प्लस डिलीट जो है साथियों इसका आंसर होगा। यहाँ पर जो ऑप्शन बी दिखाई दे रहे हैं इसका आंसर होगा। आइए इसके हर एक ऑप्शन को देखते हैं। यहाँ पर जो डिलीट दिया है ऑप्शन डी में, उससे उसका क्या होता है, तो सेलेक्टेड फाइल को डिलीट करने के लिए इसका उपयोग होता है। और वही कंट्रोल प्लस डिलीट की बात करें तो एम एस वर्ड में दाएँ ओर एक शब्द डिलीट करने के लिए इसका उपयोग होता है। वही शिफ्ट प्लस डिलीट की बात करें तो किसी भी फाइल रिसाइकल बिन में भेजे बिना स्थायी तौर पर डिलीट करने के लिए इसका उपयोग होता है। तो याद रखिएगा इसका आंसर जो है शिफ्ट प्लस डिलीट होगा, याद रखिएगा साथियों। आगे बढ़ते हैं, एम एस पावर पॉइंट में अधिकतम जूम कितना प्रतिशत किया जा सकता है? ये cgvyapam फूड इंस्पेक्टर का 2017 के एग्जाम में पूछा गया है साथियों, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो एम एस पावर पॉइंट में अधिकतम जूम है साथियों 400% जो है जूम किया जा सकता है, याद रखिएगा। अब जूम जो है दो प्रकार के होते हैं साथियों, जूम जूम इन और जूम आउट। इसमें हम भली भांति देखते हैं डिटेल। एम एस पावर पॉइंट में जूम की अधिकतम प्रतिशत क्षमता 400% है। जूम का अर्थ होता है स्क्रीन पर दिखा रहे आइकन या डॉक्यूमेंट को बड़ा या छोटा करना। अगर डॉक्यूमेंट को बड़ा करना हो तो जूम इन और डॉक्यूमेंट को छोटा करना हो तो जूम आउट किया जाता है, तो याद रखिएगा इसे भी। प्रिंट प्रीव्यू के लिए कौन सा शॉर्टकट की उपयोग किया जाता है? तो साथियों याद रखिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो प्रिंट प्रीव्यू के लिए साथियों जो ऑप्शन सी दिखाई दे रहा है कंट्रोल प्लस एफ टू, इसका उपयोग होता है। किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए करने के पहले यह देखना है कि वह प्रिंट होने के बाद कैसा दिखेगा। यह किया आ, किया प्रिंट प्रीव्यू कहलाता है। इसके लिए कंट्रोल प्लस एफ टू की का उपयोग होता है। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा साथियों। आगे बढ़ते हैं साथियों, एम एस एक्सेल में चार्ट घुसाने का निम्न में से कौन सा विकल्प सही है? ऑप्शन ए देखते हैं फार्मूला चार्ट, ऑप्शन बी है data chart, option C insert chart और ऑप्शन डी है व्यू चार्ट। तो निश्चित रूप से साथियों इसका जो ऑप्शन सी दिखाई दे रहा है वही इसका आंसर होगा।
एम एस एक्सेल में चार्ट घुसाने के लिए हम मेन्यू बार के इंसर्ट विकल्प का चयन करेंगे, उसके बाद उसमें चार्ट का विकल्प मिल जाएगा। यहाँ प्रश्न में घुसाने शब्द का प्रयोग किया गया है जो कंप्यूटर की भाषा में जो है इंसर्ट होगा, याद रखिएगा। अगर आपको एक्सेल में picture, table, flip, clip art, shop और चार्ट अपने डॉक्यूमेंट में ऐड करना है तब आप इंसर्ट में जाकर कर सकते हैं। तो इसका, इसलिए इसका जो आंसर होगा साथियों ऑप्शन सी होगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, कौन सा एक कंप्यूटर एनिमेशन सॉफ्टवेयर नहीं है? ऑप्शन ए है फ्लैश, ऑप्शन बी है पाइथन, ऑप्शन सी है माया, ऑप्शन सी है फ्लिप, फ्लिप बुक। तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो ऑप्शन बी दिखाई दे, दे रहा है वही इसका आंसर होगा, क्योंकि यह जो है एनिमेशन सॉफ्टवेयर नहीं है और बाकी जो ऑप्शन तीन ठो दिख रहा है वो जो है एनिमेशन सॉफ्टवेयर है। ऊपर दिए गए विकल्प में फ्लैश, माया और फ्लिप बुक एक एनिमेशन सॉफ्टवेयर है, परंतु पाइथन एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, याद रखिएगा, इसलिए इसका जो आंसर है ऑप्शन बी होगा। आगे बढ़ते हैं, वर्ड रैप की क्या विशेषता है? ऑप्शन ए देखते हैं, निर्धारित सीमा में टेक्स्ट को फिट करना। ऑप्शन बी है डॉक्यूमेंट को अंत में जाना। ऑप्शन सी है डॉक्यूमेंट को बाईं ओर संरेखित करना। ऑप्शन डी है डॉक्यूमेंट को दाहिनी ओर संरेखित करना। याद रखिएगा साथियों, इसका जो आंसर होगा वर्ड रैप का आंसर, आंसर जो है ऑप्शन ए होगा, निर्धारित सीमा में टेक्स्ट को फिट करना। आइए इसको थोड़ा हम डिटेल चर्चा करते हैं। वर्ड रैप यह एक माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की एक सुविधा है जिसमें निर्धारित सीमा में किसी वर्ड को फिट किया जाता है। इसे हम सरल शब्दों में समझे, समझते हैं, जैसे कि एक लाइन में हम दस शब्द लिख सकते हैं, एक लाइन में एक लाइन की क्षमता जो होती है दस, दस शब्द है, पर हमारे पास बारह शब्द हैं, तो जब भी हम वह लाइन टाइप कर रहे होंगे तो दस शब्द उस लाइन में लिखा जाएंगे और बचे जो दो शब्द होंगे वो बिना इंटर कुंजी दबाए अगली लाइन में एडजस्ट हो जाएंगे। यह वर्ड रैप का, यह वर्ड रैप कहलाता है। तो याद रखिएगा साथियों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, next question, M S office क्या है? ऑप्शन ए है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, ऑप्शन बी है सिस्टम सॉफ्टवेयर, ऑप्शन सी है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, ऑप्शन डी है एनिमेशन सॉफ्टवेयर। इसी साल साथियों शिक्षक भर्ती के एग्जाम में ये भी पूछा गया था एम एस ऑफिस क्या है, तो याद रखिएगा एम एस ऑफिस जो है ऑप्शन ए होगा इसका, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, टेबल बनाया जा सकता है, ऑप्शन ऑफिस में, ऑप्शन ए है ऑफिस में, ऑप्शन बी है एक्सेल में, ऑप्शन सी है पावर पॉइंट में, ऑप्शन डी है उपर्युक्त सभी में। तो याद रखिएगा साथियों, टेबल जो है ऑफिस में भी रहता है, एम एस ऑफिस में, तो एम एस ऑफिस का तो पार्ट ही है ये तीनों, M S Excel, M S PowerPoint and M S Word. तो याद रखिएगा यह जो टेबल बनाया जाता है वो तीनों में अर्थात उपर्युक्त सभी में जो है ये सुविधा होती है। आगे बढ़ते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एम एस वर्ड सॉफ्टवेयर में पैराग्राफ के लिए ली गई अस्थायी लेफ्ट या राइट मार्जिन को कहते हैं। तो याद रखिएगा साथियों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसका जो आंसर होगा, लेफ्ट और राइट में दी हुई मार्जिन को इंडेंट कहते हैं। याद रखिएगा, इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए होगा। फिर भी हम बाकी भी ऑप्शन को देखते हैं। सबसे पहले एम एस वर्ड में जो लेफ्ट और राइट में दी हुई मार्जिन को इंडेंट कहते हैं, ये याद रखिएगा। और इंडेंट को अगर हम जानें तो वर्ड डॉक्यूमेंट में लेफ्ट और राइट साइड अस्थायी रूप से मार्जिन देने की प्रक्रिया इंडेंट कहलाती है। लेफ्ट साइड के इंडेंट को लेफ्ट इंडेंट व राइट साइड के को इंडेंट को राइट इंडेंट कहते हैं। और वही गटर यहाँ शब्द आया है साथियों एक ऑप्शन में, तो गटर जो है एक मार्जिन देने की प्रक्रिया है जिसमें साइड, टॉप और मार्जिन है। इन साइड एक्स्ट्रा जो स्पेस क्रिएट किया जाता है उसे जो है गटर भी कहते हैं। यहाँ पर जो है ऑप्शन बी में दिख भी रहा है। आगे अगर हम देखें फुट नोट की बात करें तो यह एम एस वर्ड का एक फीचर है जो हमें पेज के अंत में टेक्स्ट लिखने की सुविधा प्रदान करता है और इसे सामान्य रूप से किसी डॉक्यूमेंट के अंत में पब्लिकेशन या ऑथर का नाम लिखते हैं। याद रखिएगा फुट नोट में। और वही फुटर की बात करें तो एम एस वर्ड में प्रत्येक पेज के अंत में यह नोट जोड़ा जाता है जो डॉक्यूमेंट पेज के अंत में मार्जिन एरिया में होता है। इस फुटर नोट में सामान्य रूप से पेज नंबर, डेट आदि लिखे होते हैं जो हर पन्ने पर आगे रिपीट होते हैं। तो इस प्रकार साथियों इसके अन्य ऑप्शन को भी जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, साधारणतः फुटर कहाँ पर प्रिंट होता है? ऑप्शन ए है पहले पृष्ठ पर, ऑप्शन बी है सभी पृष्ठ पर, ऑप्शन सी है अंतिम पृष्ठ पर और ऑप्शन डी है सम पृष्ठ पर। तो याद रखिएगा साथियों, हमने एक क्वेश्चन और भी हमें ऊपर में मिला कि जो फुटर या हेडर जो है कौन से पृष्ठ पर मतलब प्रिंट होता है, तो याद रखिएगा वहाँ पर भी जो है सभी पृष्ठ पर आंसर आया था, यहाँ पर भी यह ऑप्शन बी ही इसका उत्तर होगा, सभी पृष्ठ पर जो है हेडर या फुटर प्रिंट होता है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से असंगत को अलग करें। ऑप्शन ए है M S Outlook, option C है, ऑप्शन बी है M S Word, option C है M S Excel, option D है एम एस एक्सेस। तो याद रखिएगा साथियों, जो एम एस आउटलुक दिख रहा है वही ये इस प्रश्न के हिसाब से असंगत है। तो क्यों असंगत है उसको भी जान लेते हैं। दिए गए विकल्पों में एम एस आउटलुक असंगत और अलग है क्योंकि एम एस आउटलुक के कार्य करने के लिए नेटवर्क कनेक्टिविटी की आवश्यकता होती है। याद रखिएगा एम एस आउटलुक में काम करने के लिए साथियों नेटवर्क कनेक्टिविटी की आवश्यकता होती है। M S, M S Outlook का प्रयोग डॉक्यूमेंट को ईमेल करने के लिए किया जाता है, ये भी जान लीजिए साथियों, कभी पूछा जा सकता है कि एम एस आउटलुक का क्या उपयोग है। तो एम एस आउटलुक का उपयोग है डॉक्यूमेंट को ईमेल करने के लिए। याद रखिएगा हमारे अन्य विकल्प एम एस वर्ड का प्रयोग वर्ड डॉक्यूमेंट के तैयार करने में, एम एस एक्सेस का प्रयोग डाटाबेस तैयार करने में और एम एस एक्सेल का प्रयोग वर्कबुक तैयार करने के लिए होता है, जिनमें इंटरनेट के बिना भी अर्थात ऑफलाइन भी इसमें काम किया जा सकता है, बिना इंटरनेट के भी
बाकी जो तीन ऑप्शन है उसमें काम किया जा सकता है सिवाय एम एस आउटलुक के, इसलिए यह जो है इसके हिसाब से असंगत है। आगे बढ़ते हैं, एक आइकॉन के रूप में विंडो को हटाना खाली स्थान कहलाता है। ऑप्शन ए है minimise a window, option B है maximise a window, option C है restore a window, option D है ओपन अ विंडो विंडो। तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, मिनिमाइज अ विंडो कहलाता है। आइए हम थोड़ा इसको तथ्य के माध्यम से जानते हैं। एक आइकन के रूप में विंडो को हटाना मिनिमाइज विंडो कहलाता है। दूसरे शब्दों में मिनिमाइज अ विंडो का अर्थ होता है स्क्रीन पर दिख रही विंडो को छोटा करना। जब भी हम मिनिमाइज विंडो करते हैं तो विंडो स्क्रीन से हट जाती है और स्क्रीन पर नीचे टास्क बार में एक आइकन के रूप में दिखाई देती है। निश्चित रूप से आपने अगर कंप्यूटर चलाए होंगे तो इसको बिल्कुल अनुभव किए होंगे साथियों, इसलिए आपके लिए ये उतना कठिन भी नहीं है ये प्रश्न। निश्चित रूप से आगे बढ़ते हैं। अब फॉन्ट और स्टाइल बदलने के लिए किस मेनू को सेलेक्ट करते हैं? याद रखिएगा फॉन्ट जो होता है और स्टाइल को बदलने के लिए, जैसे कि हमारा जो लिखते हैं उसका फॉन्ट होता है साथियों, अलग-अलग प्रकार का फॉन्ट होता है, स्टाइल भी होता है, तो उसको बदलने के लिए किस मेन्यू को सेलेक्ट करते हैं? तो निश्चित रूप से आप सभी को मालूम होगा ऑप्शन सी जो दिखाई दे रहा है फॉर्मेट, इसका इस मेन्यू का उपयोग करते हैं। याद रखिएगा ऑप्शन सी इसका उत्तर होगा। एम एस एक्सेल के कौन से चार्ट में ग्रिड लाइन नहीं पाई जाती? तो याद रखिएगा साथियों, इसमें जो ऑप्शन बी दिखाई दे रहा है पाई चार्ट, बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है ये प्रश्न। तो पाई चार्ट में जो है ग्रिड लाइन नहीं पाई जाती, इसका आंसर ऑप्शन बी होगा। आगे बढ़ते हैं, प्रेजेंटेशन में स्लाइड में विशेष प्रभाव का उपयोग करना कहलाता है। ऑप्शन ए है इफेक्ट, ऑप्शन बी है ट्रांजिशन, ऑप्शन सी है कस्टम एनिमेशन, ऑप्शन डी है प्रेजेंट एनिमेशन। तो याद रखिएगा इसका आंसर ऑप्शन सी होगा साथियों, कस्टम एनिमेशन। आइए इसको समझते हैं। प्रेजेंटेशन में विशेष प्रभाव पैदा करने के लिए कस्टम एनिमेशन का प्रयोग होता है। इसके लिए आपको मुख्य मेन्यू बार में एनिमेशन टैब को सेलेक्ट करना होता है, जिसमें आप अपने स्लाइड में किसी भी प्रकार का एनिमेशन कस्टमाइज कर सकते हैं। इसलिए साथियों इसका आंसर जो है ऑप्शन सी होगा। आगे बढ़ते हैं, हाल ही में मिटाए गए फाइल जमा होते हैं। हमारा 25 नंबर का क्वेश्चन है, हाल ही में मिटाए गए फाइल जमा होते हैं तो किसमें जमा होते हैं ये पूछा जा रहा है। तो निश्चित रूप से साथियों रिसाइकल बिन जो होता है इसमें जमा होता है, इसलिए इसका आंसर जो है ऑप्शन सी होगा, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, एम एस एक्सेल में सेल ई टेन में फार्मूला लिखने हेतु सही विकल्प है, पूछा जा रहा है साथियों। एम एस एक्सेल में जो ई, सेल ई टेन में फार्मूला लिखने हेतु सही विकल्प है पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन जो डी दिखाई दे रहा है साथियों, equal A one plus B one, यही जो है इसका आंसर होगा साथियों। इसका जो है हम यहाँ तथ्य के माध्यम से समझते हैं क्यों यह जो है ऑप्शन डी इसका आंसर हो रहा है। एम एस एक्सेल में फार्मूला लिखने का सही तरीका विकल्प
में दो सेल रेंज के बीच के सेल को आपस में जोड़ने के लिए विकल्प दिए गए हैं, जिसे ई ई टेन नाम, ई ई टेन के नाम से जाना जाता है। तो ई टेन नाम के सेल में लिखना है। सबसे पहले ई टेन नाम के सेल में जाएंगे। फार्मूला लिखने की शुरुआत हमेशा इक्वल से होता है, याद रखिएगा, बराबर के निशान से होता है। तो फिर उन सेल के नाम से लिखे जाते हैं जिन्हें आपस में जोड़ना है। यहाँ हमें ए वन और बी वन को जोड़ना है, अतः A one plus B one लिखेंगे। हमारा उत्तर जो है equal A one plus B one होगा, याद रखिएगा साथियों, यही इसका आंसर है। आगे बढ़ते हैं। एक स्प्रेडशीट में डाटा किस तरह व्यवस्थित होता है? तो ऑप्शन ए है लाइंस एंड स्पेसेस में, ऑप्शन बी है रो तथा कॉलम में, ऑप्शन सी है लेयर्स तथा प्लेन्स में, ऑप्शन डी है हाइट तथा विड्थ में। तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो ऑप्शन बी दिखाई दे रहा है, तो एक स्प्रेडशीट में डाटा जो है हमेशा रो तथा कॉलम कॉलम के रूप में व्यवस्थित रहता है। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, एक्सेल वर्कबुक खालिस्तान का संग्रह है। तो ऑप्शन ए है चार्ट, ऑप्शन बी है वर्कशीट, ऑप्शन सी है वर्कबुक और ऑप्शन डी है ए और सी दोनों। तो याद रखिएगा साथियों, इसमें जो एक्सेल वर्कबुक है वो खाली स्थान का संग्रह है। तो ऑप्शन बी जो दिखाई दे रहा है वर्कशीट का संग्रह है। तो याद रखिएगा इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी होगा। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा पावर पॉइंट सॉफ्टवेयर का व्यू दृश्य नहीं है? तो ऑप्शन ए है presentation view, option option C है स्लाइड्स व्यू, ऑप्शन बी है आउटलाइन व्यू और ऑप्शन डी है स्लाइड शो व्यू। तो याद रखिएगा साथियों, इसमें जो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन का व्यू जो है प्रेजेंटेशन व्यू भी है, स्लाइड्स व्यू भी बोलते हैं और स्लाइड शो व्यू भी बोलते हैं, और नहीं बोलते तो आउटलाइन व्यू। तो याद रखिएगा इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी होगा। आगे बढ़ते हैं, एम एस वर्ड कितने प्र, कितने प्रकार के पेज ओरिएंटेशन उपलब्ध कराता है? ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है साथियों, याद रखिएगा। इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, दो प्रकार के पेज ओरिएंटेशन उपलब्ध कराता है एम एस वर्ड, और वो दो प्रकार के कौन-कौन से हैं तो याद रखिएगा लैंडस्केप और पोर्ट्रेट। निश्चित रूप से आप इसे जानते भी होंगे, मोबाइल में भी यह सुविधा उपलब्ध है। तो निश्चित रूप से एम एस वर्ड में भी पेज ओरिएंटेशन के दो प्रकार होते हैं, लैंडस्केप और पोर्ट्रेट। आगे बढ़ते हैं साथियों, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में पोर्ट्रेट क्या है? तो अभी हमने देखे भी हैं साथियों, पोर्ट्रेट जो है पेज ओरिएंटेशन है, इसलिए इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी होगा। आगे बढ़ते हैं, कौन सा कमांड तुम्हें प्रेजेंटेशन के पहले स्लाइड में ले जाता है? तो याद रखिएगा इसका जो आंसर होगा साथियों, निश्चित रूप से साथियों इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, कंट्रोल प्लस होम होगा, याद रखिएगा। आइए हम बाकी ऑप्शन को भी समझते हैं। सबसे पहले तो हमारा जो आंसर है कंट्रोल प्लस होम कमांड हमें प्रेजेंटेशन के पहले सबसे आ, सबसे पहले स्लाइड में ले जाता है। तो यही प्रश्न पूछा भी गया है कि कमांड हमें प्रेजेंटेशन के सबसे पहले स्लाइड में कौन ले जाता है, तो वो कंट्रोल प्लस होम है, याद रखिएगा।
यह जो है cgvyapam महालेखापाल 2017 में पूछा भी गया है। वही होम की की बात करें तो हमें किसी भी पेज, डॉक्यूमेंट, लाइन या पैराग्राफ के प्रारंभ में लेकर जाती है। वही पेज अप की बात करें जो ऑप्शन में दिया है, प्रेजेंटेशन में एक स्लाइड अप जाने के लिए, ऊपर जाने के लिए किया जाता है, इसका नाम ही है पेज अप। और पेज डाउन जो है प्रेजेंटेशन में एक स्लाइड डाउन जाने के लिए अर्थात नीचे जाने के लिए उपयोग किया जाता है। आगे बढ़ते हैं साथियों, लैंडस्केप क्या है? तो लैंडस्केप पूछा गया है तो निश्चित रूप से जो पोर्ट्रेट और लैंडस्केप दोनों जो है पेज ओरिएंटेशन का ही प्रकार है, तो याद रखिएगा इसका भी जो आंसर है ऑप्शन डी होगा, ऑप्शन डी ही इसका आंसर होगा साथियों। आगे बढ़ते हैं, नई वर्कशीट जोड़ने के लिए खाली स्थान, सॉरी नई वर्कशीट जोड़ने के लिए है तो ऑप्शन ए है control plus tab, option B है control plus space, option C है alt plus shift plus F one और ऑप्शन डी है शिफ्ट प्लस स्पेस। तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो आंसर होगा alt plus shift plus F one होगा, जो ऑप्शन सी दिखाई दे रहा है यहाँ पास, वही इसका आंसर होगा। याद रखिएगा इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन सी होगा। आइए इसको समझते भी हैं। जब भी हम एम एस एक्सेल को ओपन करते हैं तो हमें वर्कबुक के बाएं कोने पर नीचे की तरफ वर्कशीट लिखा हुआ दिखाई देता है। बाय डिफ़ॉल्ट वर्कशीट की संख्या तीन होती है जो क्रमशः one two sheet one two three के रूप में प्रदर्शित होती है। अगर हम और भी अधिक सीट इसमें जोड़ने जोड़ना चाहते हैं तो alt alt plus shift plus F one shortcut key का प्रयोग करते हैं। तो याद रखिएगा ये भी इम्पोर्टेंट है साथियों। आगे बढ़ते हैं, जो सेल जो सेल गाढ़ी बोल्ड सीमा वाला होता है वह खाली वह खालिस्तान कहलाता है। ये पूछा जा रहा है साथियों, जो सेल गाढ़ी बोल्ड सीमा वाला होता है वो खालिस्तान कहलाता है। तो निश्चित रूप से इसमें जो ऑप्शन सी दिखाई दे रहा है एक्टिव कहलाता है। जो सेल गाढ़ी बोल्ड सीमा वाला होता है वो एक्टिव कहलाता है। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। इसमें लिखा भी है एम एस एक्सेल रो और कॉलम के इंटरसेक्शन से बनने वाले स्थान को सेल कहते हैं, जिसमें डेटा लिखा जाता है। जब भी हम एक्सेल शीट पर सेल को सेलेक्ट करते हैं तो उसके ऊपर एक गाढ़ी बोल्ड आकृति आ जाती है और इसे सेल, इसी को हम सेल आ, सेल को हम एक्टिव सेल भी कहते हैं। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गूगल सर्च इंजन से प्राप्त वेब पेज में आपकी पसंद के शब्द को ढूंढने के लिए आवश्यक कीबोर्ड है। तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए जो है इसका आंसर होगा, कंट्रोल प्लस ई जो है इसका आंसर होगा, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, कर्सर को टेक्स्ट लाइन के शुरू में लाने के लिए कौन सा की दबाना पड़ता है? तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी होम की दबाना पड़ता है, याद रखिएगा। इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी होगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से, निम्न में से कौन से application M S office package का भाग नहीं है? तो निश्चित रूप से साथियों एक्सेल है, वर्ड भी है, एक्सेस भी है, और नहीं है तो ऑप्शन डी मैकर जो है
ms-office package का भाग नहीं है, ऑप्शन डी इसका आंसर होगा। प्रेजेंटेशन तैयार करने के लिए कौन सा एप्लीकेशन सामान्यतः उपयोग में उपयोग में आता है? ऑप्शन ए है फोटोशॉप, ऑप्शन बी है आउटलुक एक्सप्रेस, ऑप्शन सी है पावर पॉइंट और ऑप्शन डी है पेंट। तो याद रखिएगा प्रेजेंटेशन के लिए निश्चित रूप से पावर पॉइंट उपयोग में आता है साथियों, निश्चित रूप से इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी होगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर उसका डिटेल बताया भी गया है साथियों और आगे ऊपर हम देख भी चुके हैं इसको और भी, तो निश्चित रूप से आगे बढ़ते हैं। वर्ड पेज में वर्ड आर्ट वर्ड आर्ट सदैव खालिस्तान में टाइप किया जाता है, तो याद रखिएगा साथियों इसका जो आंसर होगा टेक्स्ट बॉक्स बॉक्स होगा, इसका आंसर ऑप्शन सी जो है इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, डॉक्यूमेंट के नीचे पहुंचने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा की दबाते हैं? ऑप्शन ए है पेज डाउन की, ऑप्शन सी है कंट्रोल प्लस एंड की, ऑप्शन बी है होम की, ऑप्शन डी है एंड की। निश्चित रूप से साथियों इसका जो ए ऑप्शन है पेज डाउन की, यही इसका आंसर होगा, याद रखिएगा। और भी डिटेल जान लेते हैं। पेज डाउन की किसी भी डॉक्यूमेंट में नीचे जाने के लिए पेज डाउन की का प्रयोग किया जाता है, परंतु पेज डाउन कुंजी प्रेस करने पर आप उतने ही नीचे जा पाते हैं जितना आपको स्क्रीन पर प्रदर्शित हो रहा हो। और वही होम की की बात करें तो होम की दबाने से लाइन वाक्य के प्रारंभ में पहुंच जाते हैं, वर्तमान लाइन के प्रारंभ में पहुंचने पहुंचेंगे जिस लाइन में आपका कर्सर होगा। और वही एंड की की बात करेंगे तो एंड की दबाने से लाइन वाक्य के अंत में पहुंचेंगे जिस लाइन में आपका कर्सर है। वही कंट्रोल प्लस एंड की की बात करें तो जब भी हमें किसी डॉक्यूमेंट के सबसे अंत में जाना होता है तब हम कंट्रोल प्लस एंड की का प्रयोग करते हैं। इस प्रकार साथियों अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्ड पेज में किसी चयनित टेक्स्ट का आकार बढ़ाने हेतु उपयुक्त शॉर्टकट की है। तो याद रखिएगा साथियों उपयुक्त शॉर्टकट की पूछा गया है, तो निश्चित रूप से कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस जो बड़ा का चिन्ह होगा ग्रेटर का, वही इसका आंसर होगा, याद रखिएगा ऑप्शन ए जो है इसका आंसर होगा। यहाँ पर देख भी सकते हैं कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस बड़ा का जो जो चिन्ह है ग्रेटर देन का प्रयोग सेलेक्टेड टेक्स्ट के आकार को बढ़ाने के लिए किया जाता है। इसके विपरीत टेक्स्ट के आकार को घटाने के लिए कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस जो छोटा का आकार है, छोटा का चिन्ह है, उसका उपयोग शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है। आगे बढ़ते हैं साथियों, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ड प्रोसेसर है? साथियों ऑप्शन जो ए दिख रहा है वही इसका आंसर होगा, एम एस वर्ड जो है वर्ड प्रोसेसर है। आगे बढ़ते हैं साथियों, ये तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, पैराग्राफ के सेंटर अलाइनमेंट के लिए प्रेस करते हैं। ऑप्शन ए है control plus S, option B है control plus C plus A, option C है कंट्रोल प्लस सी और ऑप्शन डी है कंट्रोल प्लस ई। तो निश्चित रूप से साथियों पैराग्राफ को बीचों बीच लाने के लिए कौन सा शॉर्टकट की उपयोग करने के लिए पूछा जा रहा है, तो इसका आंसर जो होगा ऑप्शन डी होगा, कंट्रोल प्लस ई का उपयोग किया जाता है साथियों पैराग्राफ को बीचों बीच अलाइनमेंट करने के लिए। तो चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एम एस वर्ड में कौन सी शॉर्टकट की की चयनित लाइन या टेक्स्ट को स्क्रीन में मध्य अलाइन कर देती है? निश्चित रूप से कहीं ना कहीं उसी क्वेश्चन को रिपीट किया जा रहा है, तो निश्चित रूप से इसका इसका भी आंसर जो है कंट्रोल प्लस ई ही इसका आंसर होगा साथियों। इस प्रकार चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं साथियों।
पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन में टेक्स्ट को कैसे चिपकाते हैं? तो इसमें जो है साथियों कैसे चिपकाते हैं अर्थात पेस्ट करने की बात हो रही है, तो आप सभी जानते हैं कि पेस्ट करने का जो शॉर्टकट की है वो ऑप्शन डी जो दिखाई दे रहा है, कंट्रोल प्लस we जो है इसका आंसर होगा। अर्थात कंट्रोल प्लस we का जो प्रयोग है कॉपी या कट किए गए टेक्स्ट को पेस्ट करने के लिए उपयोग किया जाता है। इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी होगा।
MS office software group के साथ कौन सा स्प्रेडशीट एप्लीकेशन आता है? ऑप्शन ए है M S Word, option B है M S Excel, option C है एम एस पावर पॉइंट और ऑप्शन डी है एम एस एक्सेस। तो याद रखिएगा साथियों, M S office software group के साथ कौन सा स्प्रेड स्प्रेडशीट एप्लीकेशन आता है पूछा जा रहा है। तो निश्चित रूप से इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी जो दिखाई दे रहा है एम एस एक्सेल जो है इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, एम एस ऑफिस सॉफ्टवेयर में इसमें बताया भी गया है एम एस एक्सेल जो है स्प्रेडशीट एप्लीकेशन है। साथियों तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक एनिमेशन निर्माण प्रक्रिया का हिस्सा नहीं है? ऑप्शन ए है लूपिंग, ऑप्शन बी है मार्फिंग, ऑप्शन सी है डिजिटाइजेशन, ऑप्शन डी है रेंडरिंग। तो याद रखिएगा साथियों, एनिमेशन निर्माण की प्रक्रिया का हिस्सा नहीं है पूछा गया है, तो ऑप्शन सी जो दिखाई दे रहा है यही इसका आंसर होगा, डिजिटाइजेशन। आगे बढ़ते हैं साथियों, एक्सेल में कौन सा फंक्शन बताता है कि कितने न्यूमेरिक एंट्री वहाँ है? तो याद रखिएगा इसका जो आंसर होगा साथियों काउंट होगा। काउंट जो है बताता है कितने न्यूमेरिक एंट्री है। आगे बढ़ते हैं साथियों, एक वीडियो में खालिस्तान के अनुक्रम के होते हैं, तो याद रखिएगा फ्रेम्स जो इसका आंसर होगा, एक वीडियो में फ्रेम्स अनुक्रम के होते हैं, याद रखिएगा फ्रेम्स में सीक्वेंस में होते हैं। तो इसका जो देखा जाए तो एक वीडियो में कई फ्रेम से मिलकर बना होता है। एक वीडियो का स्टैंड फ्रेम रेट 24 फ्रेम प्रति सेकंड होता है, याद रखिएगा। आगे जो हमारा क्वेश्चन है वो इसी पर है साथियों, आजकल मानक एनिमेशन फ्रेम मानक एनिमेशन हेतु फ्रेम रेट क्या है? तो याद रखिएगा अभी देख देखे भी हैं 24 एफ पी एस है, याद रखिएगा 24 F P S frame पर सेकेंड है, याद रखिएगा साथियों। इसका जो आंसर है ऑप्शन बी होगा। इस प्रकार साथियों हमने ये जो M S Word, M S PowerPoint and M S Excel से तीनों टॉपिक मिलाकर पूरे टॉप 51 mcq किए हैं। निश्चित रूप से आप सभी के तैयारी के लिए बहुत ही कार्य, बहुत ही काम का होगा। निश्चित रूप से आने वाले वीडियो में फिर से एक नए टॉपिक के साथ उपस्थित होंगे। तब तक के लिए देखते रहिए आपका अपना चैनल TEACHERSHIP। धन्यवाद साथियों।